मैं हूं आशुतोष, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम अपनी बाइक के इंडिकेटर्स चेंज करेंगे। सो इंडिकेटर सिक्वेंशियल है तो उसके लिए मुझे पहले अपनी बाइक की रिले जो है डायरेक्ट करनी पड़ेगी, जो फ्लैशर की रिले होती है, पूरा मॉड्यूल है लाइट का। सो जैसे कि आप देख रहे हैं ये हमारा मॉड्यूल है, इसको मैं निकालूंगा और आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसको डायरेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले निकालने के लिए कुछ नहीं है, ये जिस लोहे की पट्टी पर टिका हुआ है उस तरीके से आपको खींच लेना है, ईजिली निकल जाएगा, बहुत ईजी स्टेप्स है, जस्ट खींचिए इसको निकाल लीजिए। उसके बाद जो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, ये बजाज का ही है, बजाज का ये पूरा मॉड्यूल है और आपको इसी को डायरेक्ट करना है। एक्चुअली जो मॉड्यूल है पूरा लाइट का कंट्रोल करता है, जो कि इंजन से लाइट आती है, डी आर एल की, मीटर की, जितनी भी लाइट्स होती है सारी उसको कंट्रोल करता है। तो आपको इस जैक को सबसे पहले अलग कर लेना है और जो जो सॉलिड कलर के वायर्स हैं विदाउट स्ट्रिप्ड, उन वायर्स को आपको डायरेक्ट करना है, तो आपके जो इंडिकेटर्स हैं वो डायरेक्ट जलने लगेंगे। तो देखिए जैसे मैंने इसको अलग कर लिया है, इसमें चार आपको स्लॉट्स मिलेंगे, चार में से दो वायर सॉलिड कलर में है, राइट, जो सॉलिड कलर है जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, सॉलिड कलर वाले वायर को आपको शॉर्ट करके डायरेक्ट करना है। कैसे शॉर्ट करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे आगे चलते हैं। सो गाइस मैंने रिले से वायर निकाल दिया है, देखिए इंडिकेटर नहीं चल रहे हैं, ये देखिए ये वाला इंडिकेटर नहीं चल रहा है। सो, ऐसे ही मैंने इग्निशन भी ऑन कर दिया है। तो अब मैं आपको बताऊंगा आपको कैसे डायरेक्ट करना है। सिंपल से शॉर्ट कर देना है इस रिले को, जो कि सॉलिड कलर्स के वायर है, दोनों को जैसे ही आप शॉर्ट कर दोगे आपका जो इंडिकेटर है वो डायरेक्ट हो जाएगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ वो आपको कैसे करना है। सो गाइस ये देखिए मैंने वायर यहाँ पे शॉर्ट कर दिया है। इस तरीके से आपको वायर शॉर्ट करना है, इससे आपके इंडिकेटर डायरेक्ट हो जाएंगे दोनों, आगे के भी और पीछे के भी। तो मैं इग्निशन ऑन कर देता हूँ और ये इंडिकेटर ऑन कर देता हूँ। तो देखिए ये आपको दिखेगा डायरेक्ट हो गया है इंडिकेटर हमारा। अब ये ब्लिंक नहीं कर रहा है, तो डायरेक्ट ये फ्लैश चल रहा है, क्योंकि सिक्वेंशियल इंडिकेटर में हमें इसको डायरेक्ट करना बहुत ज़रूरी होता है, वरना वो जैसे ही ब्लैंक करेगा हमारा इंडिकेटर जो है वो ऑफ चलेगा और लाइट बहुत कम आएगी। देखिए पीछे का इंडिकेटर भी मैंने जो है वो बिल्कुल ब्लिंक करना बंद कर गया है। तो इसी तरीके से आप अपनी बाइक के जो इंडिकेटर्स हैं वो कंट्रोल कर सकते हैं। सो ये देखिए अब मैंने दूसरी तरफ का चलाया, दूसरी तरफ का भी जो इंडिकेटर है वो इसी तरीके से काम करेगा। सो गाइस चलते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ मैं अपनी बाइक में किस कौन सी तरह के इंडिकेटर्स जो है वो इंस्टॉल करने वाला हूँ। सो गाइस मैं अपनी बाइक में इस तरीके के इंडिकेटर इस बार इंस्टॉल करने वाला हूँ। ये इंडिकेटर भी है, ब्लिंकर भी है, साथ में ये डी आर एल का भी काम करता है। इसमें दोनों ही प्रॉपर ब्लू कलर का है, इसमें बहुत सुंदर सा डी एल आर जलता है जो कि एल ई डी का है, और जो इंडिकेटर जलते हैं वो सिक्वेंशियल चलते हैं। तो एक काफ़ी अच्छा लुक आता है इस इंडिकेटर्स में। मैं तो आपको पूरा इंस्टॉलेशन दिखाऊंगा कैसे आप अपनी बाइक में इनको इंस्टॉल कर सकते हैं, डी आर एल को भी और अपने इंडिकेटर्स के भी कनेक्शन कैसे करते हैं। तो इंडिकेटर का कनेक्शन तो वही आपका बहुत ज़्यादा सिंपल होगा, वो आपको सिंपली कनेक्ट कर देना है और आपका हो जाएगा। और ये काफ़ी प्रीमियम लगेंगे जब आप इन्हें बाइक में लगा लेंगे, खासकर इस बाइक के साथ ये काफ़ी अच्छे मैच कर रहे हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ आप उनको किस तरीके से लगा सकते हैं और अपनी बाइक में इसको ईज़िली इंस्टॉल कर सकते हैं।
सो गाइस, इंस्टॉल करने के लिए आपको करना कुछ भी नहीं है, सिर्फ वो जो आगे के हेड के चार नट होते हैं वो खोलने हैं। ये पहला नट आपको खोलना है, स्क्रू सॉरी, और ये वाला स्क्रू आपको खोलना है, ये वाला खोलना है, और ये चार स्क्रू हो गए। और साइड के जो स्क्रू हैं वो आपको खोलने हैं, एक इस तरफ भी होगा ब्लैक कलर का और उस तरफ भी ब्लैक कलर का होगा। जैसे आप इसको हल्का सा ऊपर उठाएंगे दोनों तरफ आपको टेन नंबर की गोटी मिलेगी, वो आपको करना है। और ये बैक पैनल भी देखिए मैंने यहाँ पे खोल दिया है, ठीक है। बैक में आपको सिर्फ सीट उठानी है। जैसे आप इसको ओपन कर लोगे फिर मैं आपको आज के सारे कनेक्शंस बताता हूँ। मैंने हेड ऊपर कर लिया है इसका स्पीडोमीटर वाला। सो आपको करना क्या रहेगा, आपको कुछ नहीं करना है। ये चौदह नंबर का नट लगेगा इसमें। चौदह नंबर की जो चाबी है उससे आपको दोनों ही दोनों इंडिकेटर खोलने हैं आगे के, और जो पीछे के नट है वो इस तरीके से खोलना है। ये पंद्रह या सोलह नंबर के इसमें नट लगेगा। मैंने प्लास से ओपन करा था, आप प्लास चाहें तो ओपन कर सकते हैं। सो गाइज़, मैंने अपना इंडिकेटर निकाल लिया और मैंने नए इंडिकेटर इंस्टॉल कर दिए हैं। सो आप देख सकते हैं कितना अच्छा लुक आ रहा है बाइक में, दोनों का बिल्कुल बाइक से मैच कर रहे हैं। तो मैंने अभी कनेक्शन नहीं करा है, कनेक्शन करके चला के मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन देखिए कितना सही लुक आ रहा है। आगे की भी मैंने इंस्टॉल कर दिया, बट आगे की सेटिंग अभी नहीं होगी, कनेक्शन होने के बाद ही मैं पूरा हेड बंद कर पाऊँगा। तो ये देखिए, ये आगे का है, थोड़ा ऊपर, इसको बाद में सेट करेंगे। सो गाइज़, इस तरीके के आपको तीन कलर के वायर मिलेंगे इसमें। सो जो ब्लैक वायर रहेगा वो आपका नेगेटिव रहेगा, और जो दो अलग कलर रहेंगे वो आपके पॉजिटिव रहेंगे। एक डी आर एल का है ग्रीन वाला और रेड वाला इंडिकेटर का रहेगा, और जो कि इन कपलर्स में दोनों चले जाएंगे। ओके, सो डी आर एल्स को कनेक्ट करने के लिए आपको दोनों ग्रीन वायर ज्वाइंट कर देनी है और आपको एक स्विच से कनेक्ट करनी है। मैं बताता हूँ, मैं अपने डी आर एल्स के स्विच से कनेक्ट करूँगा क्योंकि मेरे एंजल लाइट्स का डी आर एल भी सेम रहेगा। तो जो मैंने एंजल लाइट का डी आर एल वो स्विच ये है, तो इस स्विच से मैं कनेक्ट कर दूँगा अपने जो इंडिकेटर के चारों डी एल आर है उनको। वो मैं कनेक्शन कैसे करता हूँ वो मैं आपको बताता हूँ। सो गाइज़, मेरे सारे कनेक्शंस इंडिकेटर के हो गए हैं, बस बाइक पैक करना रह गई है। तो मैं आपको दिखाता हूँ पहले पीछे से मैंने किस तरीके से वायर आगे लेके गया हूँ ताकि इंडिकेटर के डी आर एल भी चल जाए और इंडिकेटर भी चल जाए। तो आपको ये ब्लू वायर दिख रही है, जो ब्लू वायर है वो मैंने दोनों ग्रीन वायर से अटैच कर दिया जो कि डी आर एल की है, और जो रेड वायर है दोनों इंडिकेटर्स की वो मैंने अलग अलग कपड़े में डाल दी है और नेगेटिव भी उसके साथ ही डाल दी है। तो इसमें हमें डी आर एल का नेगेटिव नहीं चाहिए क्योंकि नेगेटिव जो है वो डी आर एल को ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। ये वायर मैंने ब्लू वाली मैं टंकी के नीचे से लेता हुआ साइड में से ये आगे लेके गया हूँ, और आगे के जो कनेक्शन है वो भी सेम मैंने ऐसे ही करे हैं। दोनों ग्रीन वायर जो डी आर एल्स के हैं वो अटैच कर दिए और दोनों रेड वायर जो अलग अलग कपलर्स में डाल दिए हैं उनके नेगेटिव के साथ। आपको ब्लू वायर दिख रही होगी, ये जो ब्लू वायर है ये मैंने चारों डी आर एल से अटैच कर दिया है अच्छे तरीके से। अंदर से वाइट वायर लेके आया था उसको भी मैंने अच्छे तरीके से अटैच कर दिया है। सो, ये देखिए वाइट वायर आ रही है वहाँ से, और ये मैंने अटैच कर दिया इस ब्लू वायर से, और ये मैंने डी आर एल्स के स्विच के साथ कनेक्ट कर दी है येलो से, जो कि हमारा एंजल लाइट का था। और ये उसका स्विच है, इसी स्विच से जो है वो इंडिकेटर्स के डी आर भी जलेंगे और इसी स्विच से हमारे एंजल लाइट्स के डी आर एल भी जलेंगे। तो मैंने ये कनेक्शन येलो में कर दिया। तो ये जो प्लग आप देख रहे हैं मैंने नया डाला है, इसमें जो ब्लैक टिक लगी हुई है वो नेगेटिव है और जो सिंपल है वो उसका पॉजिटिव है। तो मुझे आगे से कोई भी कनेक्शन करना रहेगा तो जिसमें इस कपलर पे अपनी वायर डालूंगा और उसको लॉक कर दूंगा उसके फीमेल प्लग से, जिसकी वजह से हमारे कनेक्शन हमें बार बार करने नहीं पड़ेंगे। तो ग्रीन वायर आपको दिख रहे हैं पॉजिटिव में, ये स्विचेस के हैं, और जो ये नेगेटिव के डी आर एल्स के, ये नेगेटिव के हैं जो मैंने फॉग लैंप्स लगाए थे, क्योंकि जो इंडिकेटर का नेगेटिव था वो हमें वहाँ पे इंडिकेटर के कपलेट्स में जाके मिल चुका है। सो गाइस आप देख सकते हैं ये इंडिकेटर्स ब्लिंक कर रहे हैं और बहुत ही सही तरीके से काम कर रहे हैं, जैसे मैंने चाहा था उससे मेरी अच्छी उम्मीदों से कर रहे हैं। तो इंडिकेटर मैं आपको चेंज करके दिखाता हूँ। देखिए ये मैंने जलाया इंडिकेटर, आगे का भी चल रहा है, पीछे का भी चल रहा है। सिक्वेंशियल में इसलिए कहते हैं इंडिकेटर इस तरीके से, और काफ़ी सही लुक दे रहे हैं ये बाइक को जब ये रोड पे निकलेंगे रात में स्पेशली। और देखिए डी आर एल का कलर ब्लू कितना पीछे से काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है, काफ़ी प्रीमियम लग रहा है, और इसका थ्रो भी बाइक पे काफ़ी अच्छा फैल रहा है, देख सकते हैं आप। तो ये अंधेरे में काफ़ी अच्छे लगेंगे, आगे में भी सही लग रहा है। आगे देखिए मैंने कहा था एंजल लाइट से मैंने डी आर एल अटैच करे हैं, तो देखिए इस तरीके से मैंने जो है डी आर एल और एंजल लाइट्स को अटैच कर दिया है। तो बाइक की डी आर एल सिस्टम है वो एक ही स्विच से कनेक्ट कर दिया है मैंने। सो गाइज़ मैंने यहाँ पे अपनी पूरी पूरी बाइक पैक कर दी है। अब मैं आपको इंडिकेटर चला के दिखाता हूँ किस तरीके से लग रहे हैं, आप बहुत आराम से देख सकते हैं। देखिए ये इंडिकेटर कितना अच्छा लग रहा है चलता हुआ, पूरा स्क्वेंशियल इफेक्ट आ रहा है ऊपर से नीचे से, और एक पॉइंट पे आके मिल रहे हैं। पीछे से भी इंडिकेटर बहुत ही ज़्यादा सही लग रहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना। तो मुझे बताना ये मैंने इंडिकेटर की जो सेटिंग्स की है इस Pulsar one twenty five में, तो आपको कैसी लगी, करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए। तो आप चैनल को ज़रूर लाइक ज़रूर करना चैनल को, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। पूरी वीडियो को आप सारी जितनी भी वीडियोज़ हैं आप सभी को लाइक करें, सारी वीडियोज़ देखें अगर आपको अच्छी लगती है तो, और मुझे बताएं ताकि मैं अपनी वीडियोज़ में इम्प्रूव कर सकूँ। बाकी इस वीक का जो मैंने इंडिकेटर चेंज किया, आप प्लीज़ मुझे अपनी राय दें कि किस तरीके से लग रहा है। मैं कमेंट में आपका वेट करूँगा, और आप चाहें तो मुझे इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching guys.